Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बहुत कम नंबर है, एमपी स्टेट काउंसलिंग करवाना है, इस बार किसी भी कंडीशन में इस साल कॉलेज लेना है तो क्या करें, कम नंबरों पर भी काउंसलिंग में कैसे पार्टिसिपेट करने पर आपको कॉलेज मिल सकता है। तो मैं इस वीडियो में आपके लिए एक अच्छा खासा सोल्यूशन लेकर आई हूँ, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। देखिए, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके 250, 260 मार्क्स है, बट वो एमपी में ही मेडिकल कॉलेज लेना चाहते हैं, एमपी की डोमिसाइल है। ये तो बात बहुत ऑब्वियस है कि इतने कम मार्क्स पर जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी को गवर्नमेंट कॉलेज तो कहीं नहीं मिलेगा, बट प्राइवेट कॉलेज मिल सकता है। बट आपको इस सब चीज़ों के लिए कम नंबर आए हैं तो आपको एक अच्छे काउंसलर की ज़रूरत है कि आप जो आपको परफेक्टली गाइड कर सकें और आपको काउंसलिंग के एंड राउंड तक लेकर जाएं और कम नंबरों पर भी कॉलेज या फिर आपको सीट दिलाएं। तो आप लोगों को किशन जी काउंसलर की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करूंगी। आपके कम नंबर है, आप सीट लेना चाहते हैं एनआरआई कोटा से, आप सीट ले सकते हैं। काउंसलर्स आपकी पूरी पूरी मदद करेंगे सीट दिलवाने में। अगर आपके 460 नंबर है, 465 नंबर है, बट आप मॉपअप राउंड तक जनरली स्टूडेंट्स नहीं जाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा फ़ी लग जाती है, सिक्योरिटी डिपॉजिट, ये सारी प्रोसेस, तो बहुत सारे स्टूडेंट पहले ही पीछे हट जाते हैं क्योंकि उन्हें उन्हें उस वक्त ऐसा कोई सपोर्ट नहीं मिल पाता है जिससे जो बिलीव करवा सके कि उन्हें हंड्रेड परसेंट सीट मिल जाएगी। तो ये काउंसलर्स आपकी पूरी मदद करते हैं आपको सीट दिलवाने में। तो आप दो तीन तरीके से सीट ले सकते हैं, पूरा आपको गाइड करेंगे। अभी राउंड वन का रिजल्ट आ चुका है, राउंड टू, मॉपअप और भी जितने कॉलेज लेवल की काउंसलिंग होती है वहाँ तक जा कर के आपको कॉलेज दिलवाने की कोशिश करेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेंशन कर दी है, आप उस लिंक पर जाकर ज़रूर क्लिक करें और एक बार आप काउंसलर से बात करके अपने मार्क्स के हिसाब से बेस्ट कॉलेज उन लोगों से भी आप पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Bye bye.